हाई गाईज वेलकम टो एपसी मेराज तीप और आप देख रहे हैं एपसी टेक्निकल वीडियो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जैसा कि आप देख पारे हैं हमारे पास कैनन फिक्समाजी 77 वर्सेस एच्पी स्मार्ट टेंक 585 का सलाइड है और इ साइड नहीं कर पारें कि हमें कौन सा प्रिंटर सूट करेगा क्योंकि प्रिंटर सारे अच्छे होते हैं बट पंसन और इसका जो काम करने का तरीका है अधी वह आपको पता चल जाएगा तो आप अपने लिए एक बहतर प्रिंटर पर्चिस कर सकते हैं तो वीडियो के तो आज हम ये वीडियो में जानेंगे कि कैनन पिक्समा जी सैंती सतर और एच्पी स्मार्ट टेंक 585 में मेजर क्या डिफरेंसेज हैं और कौन सा बहतर होगा आपके लिए तो सबसे पहले प्रोड़क्ट व्यू और फंसन के बारे में जान लेते हैं तो सबसे पहले कैनन प एक साइड दे अव और इसमें बात करते डिस्प्ले और बटन्स का तो इस मामले में ऐसं हुद्प भाटन भी जादा है और HPE स्मार्ट टेंकर डिस्प्ले ईपर है । चोटा है तो इस मामले में Canon बाजी मार रहा है और Canon का function के बारे में भी discuss कर लेते हैं Canon में light dark print photocopy कर सकते हैं क्योंकि इसमें function दिया हुआ है बड़ा छोटा reduce enlarge कर सकते हैं बट यह facility आपका HP smart tank 585 में नहीं दिया हुआ है यह हो गया function major function इतना differences इस page में है अब आगे के page में देखते हैं तो आगे के page में हम online pricing की बात करते हैं तो online pricing में कोई खास अंतर नहीं है online offline mode में आप जिसमें जाएंगे 14 से 15,000 में दोनों printer available है ठीक है अब आगे के slide में बढ़ते हैं in box yield जब printer new आता है हमारे पास तो उसमें जो ink रहता है उसका mileage क्या होता है तो बात करते हैं Canon Pixma G37 का तो black का mileage 6000 है और color का 7700 है HP smart tank की बात करते हैं 585 का तो black 6000 है और color 6000 है तो इस मामले में Canon बाजी मार रहा है क्योंकि mileage इसका color का ज्यादा है अब आगे के slide में बढ़ते हैं बात करते हैं duty cycle duty cycle का मतलब है कि आप month में कितना printer को use कर सकते हैं उसके लिए बना है तो Canon Pixma G3770 भी 3000 के लिए बना है और HP smart tank 585 भी 3000 के लिए बट इसमें आगे के slide में मैं बता रहा हूं उस पर गोर कीजेगा recommended monthly phase volume कोई भी company बताता है कि मेरा duty cycle तो 3000 है आप 3000 तक महिने में print कर सकते हैं बट इतना page print कीजेगा तो मेरा printer अच्छा से चलेगा तो Canon Pixma G3770 1500 से 1500 पेज तक चलाने के लिए company बताता है ठीक है जबकि HP smart tank 585 400 से 800 पेज ही तो इस मामले में भी Canon Pixma G3770 बाजी मार रहा है अब आगे के slide में बढ़ते हैं आगे के slide में a scan resolution की बात करते हैं तो a scan resolution Canon Pixma G3770 में 600 dpi इंटू 1200 dpi है जबकि HP smart tank 585 1200 इंटू 1200 dpi है तो इस मामले में HP smart tank आगे निकल रहा है अधी आपको printer खरीदना है a scanning के related तो आप HP smart tank 585 लें तो आपका a scanning का quality Canon से बढ़िया होगा ठीक है अब आगे की slide में बढ़ते हैं print speed mono and color तो print speed में कोई खास अंतर नहीं है Canon Pixma G3770 11 ipm है और 6 ipm में color है जबकि HP smart tank 585 में 12 ppm आपका mono है और 5 ipm color है तो मिला जुला के देखा जा तो इस में कोई खास अंतर है नहीं तो आगे बढ़ते हैं number of nozzles यह matter करता है Canon Pixma G3770 में total nozzle 1792 1792 है जबकि HP smart tank 585 में total nozzle 1292 1292 है तो इस मामले में Canon Pixma G3770 आगे निकल गया है क्योंकि जिसका nozzle जादा है उसका print quality उतना ही अच्छा होगा तो अधी print quality के मामले में अधी आपको printer purchase करना है तो आप Canon का Pixma G3770 purchase कीजिए अब आगे बढ़ते हैं print resolution तो print resolution दोनों का same है तो इसमें हम discuss जादा करते नहीं है अब आगे बढ़ते हैं maintenance cartridge यह एक सबसे बड़ा चीज है देखें printer क्या होता था प्रिंटर में आप जब ink use करते हैं डालते हैं तो जब print होता है तो hundred percent ink हमारा paper पे नहीं आता है कुछ west होता है वह west ink एक absorber में जाता है जो printer के अंदर होता है तो पहले क्या होता था कि Absorboard toutes पूर्प प्रिंटलोर के अंदर लगा वहा रहता था तो फूल होने के बांद जब उसके अंदर गिरने लगता था तो ओबरफ्लो होने लगता था और अबरफ्लो के साटव फैल जाता था प्रिंटलोर विसके कारण पेज में दाग आ जाना प्रिंटर का लाइफ कम हो जाता था सेंसर में चला गया, सेंसर सोट हो गया तो ये सब दिक्कत आता था तो Canon ने क्या किया है कि अभी maintenance cartridge बोलके वही वेस्टेज पेड का kit लाया है और उसको इतना आसान कर दिया है कि कोई customer भी खुद से उसे install कर जाता है, और सबसे बढ़ी बढ़ी हाँ बात है कि जब वो maintenance cartridge फूल हो जाता है, तो वो printer में message देता है कि आपका maintenance cartridge फूल होगा, आप change कीजे, और उसको change कर देने के बाद, वो overflow होके printer के अंदर ink नहीं फैलता है, जिसके करण printer का life बढ़ जाता है, तो वो facility Canon PIXMA G-37 में है, और उस maintenance cartridge का number है MC-G-04 तो अधि आपको long lasting वाला printer लेना है, तो Canon PIXMA G-37 लेना है, और HP Smart Tank 585 में ये वाला maintenance cartridge नहीं है, जिसके करण इसका Canon के तुलना में, इसका life कम हो जा रहा है, तो मिला जुला के यह निसकर से निकलता है, कि अधि आपको print quality चाहिए, printer का life अच्छा चाहिए, printer का mileage चाहिए, तो आप Canon PIXMA G-37 purchase कीज़े, और अधि आप scanning purpose से printer ले रहे हैं तो आप HP Smart Tank 585 ले, यह आपके लिए better होगा, आसा करते हैं यह वीडियो आपके लिए helpful हो, अधि आपको यह वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को like, channel को subscribe, और possible हो, तो आप इस वीडियो को आपने दोस्तों के साथ सेर करें, जो इसी profession से जुड़े हों, धन्यवाद